Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सलाम, नमस्ते, राधे राधे। दुआ करता हूँ आप अपनी जिंदगी में खुश रहने की कोशिश करते होंगे। आज इस tarot card reading में हम जानने की कोशिश करेंगे कि आपके रिश्ते में क्या बदलाव आने वाला है, क्या होने वाला है, क्या चेंज आएगा, ये जानने की कोशिश करेंगे। हो सकता है कि बहुत टाइम से आप अपने पार्टनर का वेट कर रहा है कि उनकी तरफ से कॉल आएगा, मैसेज आएगा, पहले जैसा आप जैसा आप दोनों का रिश्ता ठीक हो जाएगा, लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा है, बहुत ज़्यादा निराश है। तो जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पर्सन की सोच क्या है। जनरल रीडिंग है तो गाइडेंस की तरह ही लीजिए और साथ ही साथ सभी ज़ोडिएक साइंस यानी कि सभी राशि वालों के लिए है। अगर मैच होता है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कीजिए। इस वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं अपनी सोशल मीडिया के ऊपर, साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए जल्दी से इस रीडिंग को शुरू करते हैं। प्लीज अपने पार्टनर का नाम लेना बहुत जरूरी है तीन से सात बार, ताकि उनकी एनर्जी यहाँ पर कनेक्ट हो सके और हम जान सके कि वो क्या सोच रहे हैं। एंजल्स मुझे प्लीज हेल्प कीजिए, एंजल्स एंड universe मुझे प्लीज बताएं, जितने भी व्यूअर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन, उनके पार्टनर आज क्या सोच रहे हैं। एंजल्स एंड universe मुझे प्लीज गाइड करें। एंजल्स एंड universe मुझे प्लीज हेल्प करें। यहाँ पर ऑलरेडी एक कार्ड आ चुका है जो कि है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स। क्या बात है। नेक्स्ट कार्ड जो यहाँ आया है वो है डेथ का card, page of cups, hierophant, two of cups, seven of wands. Bottom of the deck भी देख लेंगे, नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स। यहाँ पर मुझे ये लगता है ना जैसे कि एक दूसरे के लिए बने हुए हो आप लोग और दोनों तरफ से मुझे लगता है कि आपके दिल में भी फीलिंग्स है, प्यार है और आपके पार्टनर के दिल में भी प्यार है। दोनों भी ये सोचते हैं ना कि ये जो रिश्ता है बहुत खास है, मतलब आप भी अगर आगे जाएंगे तो और किसी के साथ आप वो रिश्ता फील नहीं कर पाएंगे, वो प्यार फील नहीं कर पाएंगे, या फिर फिर से नई शुरुआत किसी और के साथ नहीं कर सकेंगे। सेम फीलिंग्स आपके पार्टनर की भी है कि वो अगर चाहकर भी अगर इस रिश्ते को तोड़ते हैं और अगर आगे जाते हैं तो वो खुश नहीं रह सकेंगे, क्योंकि ऑलरेडी कनेक्शन बन चुका है।
यहाँ पर मुझे ये लगता है ना जैसे कि एक दूसरे से प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स है दिल में एक दूसरे के, लव फीलिंग्स बहुत स्ट्रॉन्ग है, जो कि प्यार खत्म नहीं होगा। यहाँ पर मुझे ये लगता है ना कि जैसे कि इस रिश्ते में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी हैं, इतना आसान नहीं रहा होगा ये रिश्ता, इसमें कठिनाइयाँ बहुत है। मतलब कभी-कभार पर्सन कहते हैं कि हम आगे तक जाएंगे इस रिश्ते को लेकर या शादी करेंगे, मैं तुम्हारा साथ दूंगा या दूंगी, लेकिन कभी-कभार मुझे लगता है कि पर्सन नेगेटिव एनर्जी में भी जाते हैं। ये आपको समझ में नहीं आता, मतलब आखिर में ये पार्टनर क्या चाहते हैं। इनकी एनर्जीज ना बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होती रहती हैं। कभी-कभार ये आ, जैसे कि मुझे यहाँ पर ये भी लगता है ना कि ये पर्सन जैसे कि आपके प्यार में पड़ गए, पर्सन ने, आपके पार्टनर ने आपको प्रपोज किया था, आप उनके पीछे पीछे नहीं गए थे। ये मुझे लगता है ये पर्सन प्रपोजल लेकर आए थे आपके पास, इन्होंने अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस की थी कि ये आपको पसंद करते हैं, आई लव you message भेजा होगा या वहां से आप दोनों का रिश्ता शुरू होगा, आपने प्रपोजल एक्सेप्ट किया। ये मुझे एनर्जी में आज दिखाई देता है, जैसे कि ये पर्सन ने खुद मजबूर किया था आपको प्यार करने के लिए, उनसे रिश्ते में आने के लिए, उनके साथ रिलेशनशिप रखने के लिए, और आपको विश्वास भी दिलाया कि आगे रिश्ता अच्छा रहेगा, वो सब कुछ मतलब अच्छा करेंगे इस रिश्ते में, आपको हैप्पी रखेंगे, या दोनों का जैसे कि संसार होगा, एक हैप्पी फैमिली होगी, शादी होगी। लेकिन मुझे यहाँ पर ये लगता है कि धीरे धीरे जैसा वक्त गया है ना, जैसे कि दो महीने बाद, दो चार महीने चार महीने के बाद या आठ महीने के बाद, यहाँ पर मुझे दिखाई देता है कि पर्सन का स्वभाव में बदलाव आ गया। अचानक ये पर्सन जैसे कि नेगेटिव सोचने लगे आपके बारे में, या आपसे दूर रहने लगे, या फिर आपके साथ झगड़ा करने लगे। आपकी जो बात कल तक उनको बहुत ही अच्छी लग रही थी, बहुत ही मतलब जैसे कि सच लग रही थी, आज उनको वो बात जैसे कि गलत लगने लगी, या आप जो सोचते हो कहते हो सब गलत उनको लगता है या लगने लगा, नेगेटिव सोच मुझे लगता है। मुझे यहाँ पर ये भी नजर आता है ना कि यहाँ पर कुछ ब्लैक मैजिक हो सकता है, कुछ टोटका हो सकता है, कुछ नेगेटिव एनर्जी पार्टनर के ऊपर जरूर है, किसी ने कुछ इनके ऊपर किया है। क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं ना, हमेशा मुझे ये जो बिल्ली है ये हमेशा मुझे नेगेटिव एनर्जीज को दिखाती है। भले ये कार्ड बहुत ही पावरफुल एनर्जी है कि आप आप या आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हैं, मतलब हर चीज़ का सामना कर सकते हैं, इतने नाजुक या डेलिकेट नहीं है। आपको अगर कोई कहेगा कुछ भी या आपको आपके साथ कोई बुरा बर्ताव करेगा तो आप अपना कॉन्फिडेंस नहीं खोएंगे, आप और जिद्दी हो जाएंगे और उनको दिखाएंगे कि मैं कितना पावरफुल हूँ।
आप हार मानने में से में से नहीं है, आप भी नहीं, आपके पार्टनर भी नहीं। लेकिन यहाँ पर जो नेगेटिव एनर्जी है ना किसी की, वो हावी हो रही है इस रिश्ते के ऊपर और इस रिश्ते में कुछ भी ठीक नहीं हो रहा है। जैसे कि नजर लगता है ना, तो हम काला धागा बांध देते हैं पाँव में कि नजर ना लगे, या हाथ में। क्यों काला ही क्यों? क्योंकि नजर ना लगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लैक कैट, ये अगर व्हाइट कैट होता तो कुछ प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन क्योंकि काली बिल्ली है और ये ब्लैक मैजिक को दर्शाती है, कुछ टोटका, कुछ स्पेल, किसी ने कुछ किया आपके पार्टनर को कि आपसे दूर हो जाए वो, आपसे रिश्ता तोड़े वो, आपसे मतलब नाता सब कुछ छोड़कर आपको चले जाए वो, आप आपके साथ कभी वापस ना आए, आपके साथ रिश्ता ही ना हो जाए, या फिर आपके ऊपर कुछ किया है कि आप उनसे झगड़ा करो, या फिर आप खुद उनसे मतलब आपको आप खुद कहेंगे ऐसा, आप ना चाह कर भी कि मुझे तुम्हारे साथ आगे नहीं जाना है, और आप सोचेंगे कि मैंने ऐसे क्यों कहा, ये तो मेरे मतलब मैंने सोचा भी नहीं था कि मैं मुझ मेरे मुंह से ऐसे कुछ निकलेगा। तो ये कुछ एनर्जी मुझे यहाँ पर ऐसे लगती है जो कि काम कर रही है इस रिश्ते में आप दोनों को अलग करने के लिए। आप दोनों के रास्ते मुझे अलग-अलग होते हुए नजर आते हैं। शादी का वादा यहाँ पर मुझे किया था आपके पार्टनर ने आपको, या जिंदगी भर आपका साथ देने का वादा किया था, रिश्ते को निभाने का वादा किया था, लेकिन ऐसा कुछ हुआ है जहां पर पर्सन मुझे लगता है ना कि एक नेगेटिव एनर्जी के वजह से दूर जाते वक्त, और वहां पर आप उनको रोकने की कोशिश करते हैं, आप उनको मतलब समझाने की कोशिश करते हैं कि ऐसा मत करो प्लीज, मतलब तुम्हारे सिवा और किसी के बारे में मैंने नहीं सोचा। हो सकता है कि अच्छे-अच्छे रिश्ते आए थे आपके लिए, आपने ठुकरा दिए, इस पर्सन के साथ फ्यूचर अच्छा होगा। या फिर हो सकता है कि आपकी मंगनी हुई थी, आपकी एंगेजमेंट हुई थी किसी के साथ। ये क्यों मुझे यहाँ पर एनर्जी आती है, किसकी एनर्जी मैंने पकड़ी है पता नहीं, कि किसी की एंगेजमेंट होने के बाद उसने वो एंगेजमेंट तोड़ी इस पर्सन के लिए, इस पार्टनर के लिए, और वही पार्टनर आज आपको छोड़कर जा रहा है या चला गया, ऐसा मुझे यहाँ पर नजर आता है। तो ये नेगेटिव एनर्जी बहुत काम कर रही है और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है ना कि जो चीजें आपको आपके पार्टनर से हमने एक्सपेक्ट नहीं की थी कि पार्टनर आपका साथ छोड़ेंगे या पार्टनर आपका दिल तोड़ेंगे, पार्टनर इस रिश्ते को तोड़कर किसी के बातों में आएंगे या किसी का साथ देंगे, यही हुआ है ऐसा मुझे लगता है। जहां पर मुझे ये फील होता है ना कि पर्सन किसी के सुनने के मूड में नहीं है, ना ही आपकी बात। जैसे कि होता है ना कि झगड़ा होता था आप दोनों के बीच या लड़ाई होती थी, लेकिन कुछ टाइम के बाद अगर आप प्यार से उनको कुछ मैसेज करते या कुछ जैसे कि उनसे मिलने जाते तो वो आपको माफ कर देते, चलो हो गया ऐसा हो गया ऐसा। लेकिन इस बार मुझे ऐसा लगता है कि बहुत खींचा है आपके पार्टनर ने कि नहीं, मुझे नहीं वापस आना है, मुझे इस रिश्ते में नहीं वापस नहीं जाना है। हर बार आप जाते हो या वो आपके पास आते हैं, ऐसा लगता है एक दूसरे का मतलब इंटरेस्ट ही नहीं है आप दोनों को एक दूसरे के अंदर या आपके पार्टनर को आपके अंदर, आपको उनसे मतलब मन नहीं करता है बात करने का। आपको लगता है कि नहीं, दिस इज टॉक्सिक. आपको अभी लगता है कि नहीं, ये सही नहीं है, इस रिश्ते में मुझे नहीं रहना है। अचानक मन का बदलना ही कहता है कि ब्लैक मैजिक हो सकता है, तभी आपका मन बदलता है, वो कोई कंट्रोल करता है आपके मन को। तो ये मुझे यहाँ पर नजर आता है कि कोई है जो कि नहीं चाहता ये रिश्ता हो। ये एक सोलमेट कनेक्शन हो सकता है। यहाँ पर जो दो कार्ड्स आए हैं ना, यहाँ पर ये स्ट्रॉन्ग इमोशंस को दर्शाते हैं। ये सोलमेट कनेक्शन है आप दोनों का, ये डिवाइन कनेक्शन है, ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, पास्ट लाइफ कनेक्शन हो सकता है। पहले जन्म में आप हस्बैंड वाइफ हो सकते हैं और इसी जन्म में आप दोनों एक दूसरे से मिले हैं और अपनापन सा लगता रहता है आपको। आपको इस पर्सन अगर आपसे दूर जाते हैं तो आपको बहुत टेंशन हो जाता है। इस पर्सन के सिवा अगर इनसे बेहतर हजार गुना अच्छा भी कोई पर्सन आपकी जिंदगी में आएगा तो भी आपको नहीं चाहिए। आप इस पर्सन से ही मतलब आगे बढ़ना चाहते हैं, इनके साथ ही आगे बढ़ना चाहते हैं। ये पर्सन से आप बहुत ज्यादा अटैच्ड हैं। ये आपको दुनिया में सबसे ज्यादा खूबसूरत लगते हैं, सबसे ज्यादा हैंडसम लगते हैं कि ये पर्सन मेरे हैं, अपने हैं, अपनापन आपको फील होता है। यही लगता है मुझे कि सोलमेट कनेक्शन है और अभी दूरियाँ हैं। ये पर्सन का प्यार कम नहीं हुआ है, भले वो आपसे बात करते हैं, नहीं करते हैं, या अभी चीजें कुछ ठीक नहीं चल रही हैं, कुछ दिनों से हो सकता है, कुछ हफ्तों से। यहाँ पर मुझे दो महीने की एनर्जी आती है। अभी सबके लिए दो महीने नहीं हो सकते, किसी के लिए दो हफ्ते भी हो सकते हैं, या फिर दो महीने के अंदर कुछ ना कुछ हो सकता है, यानी कि साठ दिन, पचास दिन, चालीस दिन, तीस दिन, ऐसा कुछ हो सकता है। बीस पच्चीस दिन से कुछ ठीक नहीं चल रहा है। ये एनर्जी आती है कि जहाँ पर पर्सन थोड़े से आपसे दूर रहने लगे हैं, या फिर पहले जैसे आपके साथ बात नहीं करते, आपके साथ टाइम स्पेंड नहीं करते, आपके मैसेजेस का रिप्लाई नहीं देते। अगर आपके मिस कॉल दस है तो भी वो मुड़कर नहीं देखते, उनको मन नहीं करता कि बात करो अभी। इस टाइप की सिचुएशन यहाँ पर मुझे फील होती है। और कुछ कार्ड्स लेकर देखेंगे। कार्ड शफल करते वक्त प्लीज अपने पार्टनर का नाम लेना जरूरी है और जो भी रेजोनेट होता है, जनरल रीडिंग है, वही लीजिए। एंजल्स मुझे प्लीज बताएँ, एंजल्स एंड universe मुझे प्लीज बताएँ। एस ऑफ सोर्ड्स, यानी कि नई शुरुआत होने के चांसेस बहुत ज्यादा है इस रिश्ते में। पर्सन भले अभी कुछ नेगेटिव एनर्जी में है या सोच उनकी बदल गई आपको लेकर, या गलत सोच रहे हैं आपके बारे में, या उन्होंने कुछ गलत देखा आप आपके बारे में कुछ देखा, जैसे कि आपकी तस्वीरें गलत देखी हैं या फिर किसी के साथ घूमते हुए देखा कहीं से, कुछ शक किया इस पर्सन ने, आपके बारे में कुछ भी हो लेकिन गलत सोचा है पर्सन ने, आपको लेकर कुछ गलत सोचा है, गलत देखा है, गलत सुना है कुछ, उसकी क्लैरिटी मिलेगी इस पार्टनर को कि नहीं मैं कितना गलत था या मैं कितनी गलत थी, मैंने क्यों ऐसा शक किया या क्यों ऐसा मैंने सोचा, और एक न्यू बिगनिंग होते हुए नजर आती है। ये पर्सन का डिसीजन अगर अभी है कि नहीं मुझे बात नहीं करनी है, तो तेरह दिन के अंदर आपके साथ बात करने अचानक आ सकता है इनका कॉल मैसेज। अभी तक आप सॉरी सॉरी कह रहे थे इस पर्सन को, वो खुद सॉरी कह सकते हैं। तेरह दिन के अंदर यहाँ पर मुझे दिखाई देता है कुछ ना कुछ बहुत बड़ा बदलाव आएगा आपकी जिंदगी में। दो हफ्ते में बदलाव आएगा। पर्सन खुद आपके साथ, आपके पास चलकर आ सकते हैं। सब कुछ नेगेटिविटी पीछे छोड़कर, नेगेटिविटी से निकलकर ये पर्सन मुझे लगता है ना कि अभी बहुत ही अच्छा वक्त आ रहा है कुछ ही दिनों में। तो पूर्णिमा के टाइम हो सकता है कि अच्छे वक्त इनको पॉजिटिव, जैसे कि पॉजिटिव एनर्जी आपकी जो है ना वो बहुत ज्यादा अट्रैक्ट कर रही है, वो आ सकते हैं अचानक सोचकर, अचानक डिसीजन बनेगा, ऑल ऑफ अ सडन ये पर्सन आ सकते हैं आपकी तरफ। क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, क्या बात है, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स है, क्वीन ऑफ सोर्ड्स है। यानी कि मुझे ये लगता है ना यहाँ पर कि एक कोई तो डिवोर्सी है, आप डिवोर्सी हो सकते हैं, आपके पार्टनर डिवोर्सी हो सकते हैं। यहाँ पर मुझे ये लगता है कि किसी का रिश्ता टूटा है और ये दूसरा रिश्ते में आप हैं। ऐसा नहीं है कि ये पहला ही रिलेशनशिप आपका हो सकता है, आप इसके पहले किसी के साथ रिलेशनशिप में हो सकते हो या आप शादीशुदा हो सकते हो और डिवोर्स हुआ है, ऐसा मुझे फील होता है, या फिर आपके पार्टनर। अभी आप दूसरी बार रिश्ते में क्यों गए या दूसरी बार आपको प्यार क्यों हो गया? क्योंकि ये आपका सोलमेट कनेक्शन है। तो ये आत्मा अगर आप दोनों की जुड़ी है तो अगर आपकी अरेंज मैरिज हो जाती है तो जरूर टूटेगी ही टूटेगी, या फिर आपका डिवोर्स लेने का मन करेगा क्योंकि उस इंसान के साथ आप जुड़े नहीं हो जिनके साथ आपकी शादी हुई है। या पहले अगर आप किसी के साथ रिश्ते में थे तो वो प्यार आपको नहीं फील होता था जो कि इस पर्सन के साथ, इस पार्टनर के साथ आपको फील होता है, क्योंकि ये सोलमेट कनेक्शन है। इसलिए मुझे ऐसा लगता है ना कि आप एक रिश्ता खत्म करके दूसरे रिश्ते में जाने के बारे में सोच रहे हैं या ऑलरेडी जा चुके हैं। पहला रिलेशनशिप आपका रहा है या फिर आपके पार्टनर का जरूर रहा होगा। यहाँ पर स्टार का कार्ड है जो ये कहना चाहता है कि पर्सन एक पॉजिटिव एनर्जी में आएंगे, थोड़ा सा वक्त लगेगा और कहीं ना कहीं एक अच्छा वक्त रहेगा आपकी जिंदगी में, क्योंकि पर्सन के चक्रास बैलेंस में आएंगे, इनकी सोच बदलेंगी, इनके जो विचार है पॉजिटिव हो जाएंगे, तभी तो पर्सन आपके पार्टनर एक सही डिसीजन ले सकते हैं।
और ये जरूर लेंगे, क्योंकि ऊपर जो कार्ड है हेरोफेंट, ये पर्सन का जो विल पावर है ना बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। इन ये पर्सन जो है ना एक बार अगर सोचते हैं तो वही करते हैं। इनके पास नॉलेज बहुत है, इनका जो दिमाग है ना बहुत शार्प है, इनको छोटी-छोटी बातें बहुत अच्छी तरीके से याद रहती है कि कब हुआ था, क्या हुआ था, उस दिन मैंने कौन सा कलर का कपड़े पहने थे, तुम, तुमने क्या पहना था, क्या खाया था हमने, सब कुछ उनको बारीक बारीक यादें, छोटी-छोटी यादें हैं ना, वो सब कुछ उनको याद रहता है। बहुत नॉलेजेबल पर्सन है, तो ये इतने आसानी से आपको नहीं भुला सकते, ये मुझे यहाँ पर नजर आता है। और अपने दिल की मानेंगे जरूर। स्टार का कार्ड ये कहता है कि बैलेंस आएगा आपकी जिंदगी में, या फिर बैलेंस लाने की जरूरत है इस रिश्ते में, तभी चीजें ठीक होंगी। ऐसा नहीं है ना कि पार्टनर अभी आपसे बात नहीं करते तो आपको मूव ऑन करना चाहिए और किसी और के साथ रिश्ता रखना चाहिए, नहीं, आपको वेट करना बहुत जरूरी है, तभी तो आप बैलेंस कर सकेंगे। अगर वो नेगेटिव है तो आपको नेगेटिव होने की जरूरत नहीं है। आप अपने माइंड को या अपने थॉट्स को, अपने विचारों को थोड़ा सा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए। ये अपने आप को ये बताने की कोशिश कीजिए कि मेरा वक्त आगे अच्छा रहेगा, मेरी जिंदगी में अच्छा होने वाला है आगे, और मुझे थोड़ा सा रुकना चाहिए। ये जब आप सोचेंगे ना तो सही चीजें ऑटोमेटिकली आपकी जिंदगी में होने लगेंगी। यहाँ पर नाइन ऑफ कप्स यानी कि पर्सन की खुशियां जो है आपके साथ जुड़ी हुई है अभी भी। पर्सन को इंतजार है और पर्सन आने के बारे में सोच विचार कर सकते हैं, ये भी मुझे यहाँ पर लगता है। इनकी इमोशंस, फीलिंग्स आपके लिए हैं बहुत ज्यादा, ये प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, अकेले मुझे दिखाई देते हैं पर्सन, आपका इंतजार या आप उनका इंतजार करते हुए नजर आते हैं और ये बहुत जल्द होगा। मतलब ढेर सारी खुशियां आपकी जिंदगी में आती हुई मुझे नजर आती हैं। जो सपने आपने देखे हैं और अधूरे रह गए किसी भी वजह से, हो सकता है कि गलत फैसला आपका था, हो सकता है कि पार्टनर का गलत फैसला था, लेकिन सपना पूरा होगा। विश फुलफिलमेंट यहाँ पर मुझे दिखाई देता है कि जो देर से आपने सोचा था या नहीं हो रहा था वो अभी होने वाला है, और तब होगा जब आप लीस्ट एक्सपेक्ट करेंगे ना कि ये चीजें होने वाली है मेरी जिंदगी में, तभी ये चीजें सब कुछ होंगी या फिर बदलाव आएगा आपकी जिंदगी में, ये मुझे फील होता है। नाइट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, यानी कि बदलाव आपकी जिंदगी में जरूर आएगा लेकिन थोड़ा स्लो हो जाएगा। आ, मुझे ऐसा लगता है कि आ, जैसे कि नवंबर दिसंबर में अगर कुछ भी नहीं हुआ तो जनवरी में हो सकता है। तो वक्त यहाँ पर थोड़ा सा कम लगेगा, लेकिन सपने आपके सच होंगे, ये मुझे यहाँ पर कंफर्म दिखाई देता है। क्योंकि पार्टनर जितना आपको मिस कर रहे हैं उतना आप भी उनको मिस कर रहे हैं। दोनों की एनर्जी यहाँ पर कनेक्टेड मुझे दिखाई देते हैं, क्योंकि स्टार का कार्ड भी ये कहता है ना कि चीजें बैलेंस में आएंगी। जितना आप उनको समझने की कोशिश कर रहे हैं या जितना टाइम आप दे रहे हैं उस पर्सन को कि रहने दो, अभी थोड़ा सा टाइम मैं और इंतजार करता हूँ, करती हूँ, वो मेरे पास आ जाएंगे। ये आप जो सोच रहे हैं ना, ये कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि आपकी पॉजिटिव एनर्जी है। नहीं तो आपने मूव ऑन किया होता, मतलब आपको जरूरत नहीं है तो आप ये रीडिंग भी नहीं देखते। आप रीडिंग इसलिए देख रहे हैं कि आपको एक कहीं ना कहीं एक लगता है ना कि ये पर्सन मेरे हैं और मेरे पास वापस आएंगे। आ, मेरे को उन्होंने वादा किया था पार्टनर ने, हम दोनों ने सपने जो देखे थे वो तो पूरा करना है और मेरे जिंदगी का वजूद यही है। आपको लगता होगा कि इस पार्टनर के साथ रीयूनियन आप चाहते हैं, रीयूनियन हो जाए या फिर से पहले जैसा हमारा रिश्ता हो। हो सकता है ना कि आप अपने भूख को, प्यास को कंट्रोल कर सकते हैं कि एक बार खाना नहीं खाया, पानी नहीं पिया तो चलता है, लेकिन पार्टनर को याद करना आपसे रहा नहीं जाता है। उनकी याद चा-, मतलब आप सोच भी नहीं सकते उनको भुलाना या उनको जैसे कि याद करना, वो तो बंद नहीं कर सकते, वो तो आपको सताती है याद बहुत ज्यादा और आपसे कंट्रोल भी नहीं होता है। आपको ये लगता है ना कि मेरी एनर्जी उन तक पहुंचेगी और पार्टनर को एहसास हो जाएगा कि वो कहाँ पर है या फिर उन्होंने क्या डिसीजन लिया है या क्यों हुआ उनके साथ या कि वो उनको किसके साथ जाना चाहिए। ये सही डिसीजन ले, लेंगे आपके पार्टनर, ये आपको कहीं ना कहीं विश्वास है। जजमेंट का कार्ड है। जजमेंट का कार्ड ये कहता है कि वक्त बदलेगा, वक्त अच्छा रहेगा, पार्टनर न्यू बिगनिंग के बारे में सोचेंगे, रीयूनियन के बारे में सोचेंगे या फिर दोनों एक साथ फिर से आगे बढ़ने के बारे में सोचेंगे। जो भी सपने अधूरे रह गए या जो भी प्रॉमिसेस आपको पार्टनर ने वादा किया उसे निभाने की कोशिश करेंगे, ये आपको फील होता रहता है। तो अगर आपको ऐसा लगता है ना, आजकल आपको अगर सपने आते हैं, आपके पार्टनर के बहुत ज्यादा सपने आने लगे अचानक, मतलब हो सकता है कि कुछ दिन आपने उनको भुलाने की कोशिश की और कहीं ना कहीं अपने काम के ऊपर फोकस करने की कोशिश की, लेकिन अभी आपको आजकल जैसे कि हो सकता है कि सात महीने, सॉरी सात दिन, हो सकता है कि सात दिन से आपको एक हफ्ते से या पंद्रह दिन से कुछ इस पर्सन पार्टनर के बारे में बुरे सपने आते हैं कि ये तकलीफ में है या कुछ कहीं पर फंसे हुए हैं या किसी और के साथ हैं। ये सब सपने यही कहने की कोशिश कर रहे हैं कि आपकी एनर्जी उन तक पहुंच रही है और वो आपको बहुत ज्यादा मिस कर रहे हैं। ये मुझे यहाँ पर लगता है। इसलिए मुझे, अ, यहाँ पर ये कार्ड कहने की कोशिश करता है जजमेंट। जजमेंट ये है ना कि आपकी फेवर में कुछ ना कुछ डिसीजन होगा ही होगा पार्टनर की तरफ से, या फिर एंजल्स आपके साथ हैं, वो आपको कहना चाहते हैं कि तुम पेशेंस रखो या फिर थोड़ा सा सब्र करो, चीजें बदलेंगी, वक्त बदलेगा। अभी तक अगर सब कुछ सही था और कुछ टाइम के लिए चीजें अगर बिगड़ रही हैं, इसका मतलब ये नहीं होता कि वो हमेशा के लिए ऐसा टाइम रहेगा। टाइम बदलेगा, अच्छा वक्त आएगा आपकी जिंदगी में, लेकिन आपको विश्वास रखना है। अगर आपका विश्वास नहीं है तो चीजें कुछ भी नहीं होती हैं, क्योंकि जब आप विश्वास रखते हैं, जब आप अच्छी चीजें सोचते हैं, अच्छा कुछ करते हैं, तो आपकी जिंदगी में ऑटोमेटिकली अच्छा होना लगता है। तो मुझे ये यहाँ पर ये लगता है ना कि अभी जो बुरा वक्त चल रहा था आपकी जिंदगी में, वो समाप्त होने का टाइम अभी आ गया, वो एंड होगा। जो बुरा वक्त था वो अभी खत्म होकर एक नई शुरुआत। यहाँ पर मुझे ये लगता है एंजल्स आपको कहना चाहते हैं, मैसेज देना चाहते हैं कि तुम्हारा जो बुरा वक्त था अभी जिंदगी में, अभी तक जो चल रहा था, या जो भी तुमने सहन किया, जो तुमको सजा मिली थी, हो सकता है कि आपने इस जन्म में बहुत अच्छा किया है। आपको ये भी लगता होगा कि मैंने किसी का कुछ बिगाड़ा नहीं, किसी को कभी मैंने तकलीफ नहीं दी है, तो मेरी जिंदगी में क्यों बुरा हो रहा है। हो सकता है कि पास्ट लाइफ कर्मास आपके हैं, क्योंकि जजमेंट यहाँ पर है, तो पास्ट लाइफ रिलेटेड कर्मास आपने जो भी बुरे किए थे उसकी सजा आपको अभी मिल रही थी, जो कि अभी समाप्त होने का टाइम आ चुका है। यानी इसके बाद, यानी कि बहुत से लोगों के लिए 20 दिन के बाद एक अच्छा दिन हो, अच्छा वक्त आगे शुरू होने वाला है, अच्छे दिन आने वाले हैं। ये मुझे यहाँ पर लगता है, ये कार्ड के थ्रू यहाँ पर लगता है। बहुत से लोगों की जिंदगी बदलेगी, वक्त बदलेगा, अच्छा वक्त उनकी जिंदगी में जरूर आएगा। तो आपको जरूर क्लेम करना चाहिए इस रीडिंग को। साथ ही साथ कुछ कार्ड्स और भी लेंगे हम और उसके बाद थोड़े से हिडन फीलिंग्स के बारे में देखेंगे। Page of wands, ace of cups, आप देख सकते हैं एस ऑफ कप्स एक ब्यूटीफुल कार्ड है, न्यू बिगिनिंग को दर्शाता है। जैसे मैंने कहा ना कि जजमेंट के कार्ड में ऐसा है ना कि जो अवधि थी आपकी, जो टाइम पीरियड था सेपरेशन का, या फिर दोनों के बीच रिश्ता कुछ खराब हो रहा था, या फिर आपका इंतजार बहुत टाइम हो गया कि इंतजार कर रहे हैं, हो सकता है 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने, जनवरी से कौन-कौन लोग इंतजार कर रहे हैं, no contact. तो ये मुझे लगता है कि वो टाइम खत्म होकर एक न्यू बिगनिंग नवंबर मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली दिखाई देता है, क्योंकि 20 नंबर का कार्ड जजमेंट का है, उसके बाद 11 नंबर का कार्ड आया, तो किसी के लिए 11 दिन में हो सकता है, किसी के लिए नवंबर महीने में हो सकता है कि बदलाव आएगा, आपके जिंदगी में चेंज आएगा, ट्रांसफॉर्मेशन आएगा।
ये पर्सन ने जो वादा किया है ना, वो उसे निभाएंगे। ये सब कब से न्यू बिगिनिंग तो है, लेकिन जो वादा किया है, कमिटमेंट दिया है, उसे पूरा करेंगे। ये पर्सन आपके साथ शादी करना चाहते हैं, अगर प्रपोज नहीं किया था, सिर्फ रिश्ते में रहे थे, तो ये मुझे लगता है प्रपोज कर सकते हैं। शादी का अगर वादा किया है तो उसे निभाने का वक्त अभी आ गया है। अभी कुछ एक्शन ले सकते हैं आपके पार्टनर, और वो भी पॉजिटिव ही होगा। The fool का कार्ड ये कहने की कोशिश कर रहा है कि वक्त बुरा चला है, आपकी जिंदगी में उतार चढ़ाव रहे हैं, लेकिन आपने हौसला नहीं हारा, या फिर आपके पार्टनर ने जैसे कि आपको अगर अकेला छोड़ दिया था तो भी आपको ये पता था कि ये अभी मुझे अकेला छोड़ रहे हैं, लेकिन ये कुछ टाइम के लिए हो सकता है, क्योंकि आप दोनों में बातचीत तो हुई है, इतने दिन आप एक साथ रहे हैं, एक साथ एक दूसरे के साथ आपने गुजारा टाइम, तो कुछ ना कुछ बातें फ्यूचर को लेकर भी की होगी। ऐसा नहीं होगा ना कि आपके पार्टनर ने आपको कुछ बताया नहीं है, आपने कभी पूछा ही नहीं कि क्या हम रिश्ता आगे तक लेकर जाएं या लॉन्ग टर्म होगा, शादी करेंगे, कुछ तो बताया होगा ना आपको पार्टनर ने। तो जो बता, अगर नहीं बताया है तो ये मुझे लगता है कि गलत है। जहां पर पर्सन चलते रह- जा रहे थे, उनको सीरियसनेस नहीं था इस रिश्ते में, इसलिए नहीं बताया होगा। अगर बताया है तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जो बताया वो कहीं ना कहीं वादा करके पूरा नहीं कर सके, ये भी मुझे फूल का कार्ड कहता है। इस रिश्ते में वो गलत रास्ते पर चले गए। व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड ये कहता है मुझे कि वक्त का पहिया घूमेगा, एक अच्छा वक्त आएगा आपकी जिंदगी में, निराश होने की जरूरत नहीं है, बहुत ही अच्छा वक्त रहेगा आपकी जिंदगी में और चेंजेस आने वाले हैं पर्सन की तरफ से, कॉल, मैसेज, यहाँ पर रीयूनियन होने के चांसेस, क्योंकि कंप्लीशन का नंबर है दस, तो कंप्लीशन यानी कि पर्सन और आप, आप और आपके पार्टनर फिर से एक साथ एक नई शुरुआत कर सकते हैं, आगे बढ़ने के बारे में सोच सकते हैं। और ये चीजें ऑल ऑफ अ सडन होने वाली है, अनएक्सपेक्टेड होने वाली है। जब आप लीस्ट एक्सपेक्ट करेंगे कि आज होगा करके, तभी उसी दिन होगा, या उसी, जैसे कि यहाँ पर दस नंबर है, तो हो सकता है अक्टूबर के एंड तक या किसी के लिए दस दिन के अंदर हो सकता है कुछ चीजें बदलेंगी। ये देखिए उस time bottom of the deck आया था कार्ड, जो कि अभी आ गया नाइट ऑफ सोर्ड्स, यानी कि अभी पार्टनर की एनर्जी ऐसी है ना कि इनको लगता है कि मुझे जाना चाहिए, वापस जाना चाहिए। अगर दूर चले गए हैं तो अभी वो फील करते हैं कि उनको वापस जाना चाहिए, या फिर आपके साथ उनको नई शुरुआत करनी चाहिए, आपके साथ उनको आगे फ्यूचर में बढ़ना चाहिए। अगर इन्होंने अपने फैमिली से बात नहीं की है, सीक्रेट रिलेशनशिप था, बहुत ही मतलब दोनों के बीच ही रिश्ता था, बहुत सीक्रेट, तो ये चाहते हैं कि इस रिश्ते को कुछ नाम दे, शादी के बारे में सोचे, कमिटेड, अगर ये कमिटेड रहना चाहते हैं आपसे।
तो आपके पर्सन कुछ डिसीजन लेना चाहते हैं, आप दोनों के फ्यूचर के बारे में सोच विचार करके इनका जो एक्शन मुझे दिखाई देता है वो स्पीड में आ सकते हैं, मतलब अचानक ऑल ऑफ अ सडन हो सकता है, अचानक हो सकता है। डिसीजन आपकी तरफ आने के बारे में सोच सकते हैं, आ सकते हैं, ट्रैवल करके आते हुए नजर आते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है आप दोनों का, जहाँ पर आ, कि आ, ऐसा मुझे लगता है कि हर रोज़ ट्रैवल करना या हर रोज़ एक दूसरे को मिलना पॉसिबल नहीं है, तो ये पर्सन कहीं ना कहीं बहुत टाइम के बाद आपकी तरफ आने के बारे में सोच विचार करते हुए नजर आते हैं। क्वीन ऑफ सोर्ड्स ये कहता है कि डिवोर्स ही है या फिर पर्सन डिवोर्स लेकर आपकी तरफ आना चाहते हैं, किसी रिश्ते को ख़त्म करके एक नए रिश्ते में जाने की कोशिश कोई करता हुआ नजर आता है मुझे। तो person all of a sudden कोई फैसला लेंगे, ये तो यहाँ पर मुझे दिखाई देता है। जस्टिस होगा आपके साथ। अगर आपने अच्छा किया है ना, आपने अच्छा सोचा है, अच्छा किया है आपकी ज़िंदगी में, इस रिश्ते में, इसके पीछे कोई मतलब नहीं था, तो अच्छा ही होगा आपकी ज़िंदगी में, बुरा कभी नहीं हो सकता है। भले आपको डर लगता है इस पर्सन का, इस पर्सन को खोने का डर लगता है, ये पर्सन आपको हमेशा हमेशा के लिए छोड़ देंगे, ये डर लगता है, तो वो डर ही नेगेटिव चीज़ है। ये डर को निकाल दीजिए और ये सोचिए कि मैंने अच्छा ही किया है मेरी ज़िंदगी में, अपने पार्टनर के लिए जो भी मैंने किया वो अच्छा ही किया है, मैंने कभी उनका बुरा नहीं सोचा है, मैंने उनके साथ अपनी खुशी देखी है, उनको खुश देखने के बारे में सोचा है या फिर मुझसे पहले उसके बारे में, उस पार्टनर के बारे में सोचा आपने। तो ये मुझे लगता है कि आपके साथ जस्टिस होगा, न्याय होगा, या जो चीज़ें अच्छी आपकी ज़िंदगी में होनी चाहिए या जो फैसला आपके फेवर में होना चाहिए वही होगा। जैसा आप चाहते हैं वैसा ही होगा, जैसा आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं वैसा ही होगा। तो ये मुझे बदलाव इस रिश्ते में आते हुए नजर आता है। King of wands, king of wands ये कहता है ना कि पर्सन का एक बार अगर डिसीजन अभी हो जाए, जैसे कि ये भी है नाइट ऑफ सोर्ड्स, कि पर्सन का डिसीजन जो है वो नहीं बदलेगा, किसी के कहने पर नहीं बदलेगा, आपकी फेवर में हो सकता है और स्ट्रॉन्ग डिसीजन ले सकते हैं पर्सन। बहुत ही पॉजिटिव डिसीजन हो सकता है पर्सन का आपकी फेवर में, और हंड्रेड परसेंट इनमें वो कॉन्फिडेंस है, उनमें वो क्षमता है, उनमें वो एटीट्यूड है, पॉजिटिव एटीट्यूड, जहाँ पर अपनी लाइफ के बारे में, आप दोनों के फ्यूचर के बारे में सीरियस होते हुए नजर आते हैं और आगे बढ़ते हुए भी नजर आते हैं। इनको अभी कोई रोक नहीं सकता या आपसे दूर नहीं कर सकता। जैसे कि मैंने कहा था ना कि सोलमेट कनेक्शन मुझे दिखाई दे रहा था। सोलमेट कनेक्शन में किसी को अलग करना बहुत मुश्किल है, ना आप खुश रह सकेंगे ना आपके पार्टनर। सोलमेट कनेक्शन में जिसका आपका सोलमेट जो है उसी के साथ आप खुश रह सकते हैं और किसी के साथ नहीं। तो ये मुझे दिखाई देता है कि ये सोलमेट कनेक्शन है और ये पर्सन की जितनी खुशियां आपके साथ जुड़ी हुई है, आपकी भी जुड़ी हुई है, इक्वल मुझे दिखाई देता है इस रिश्ते में। तो लकी नंबर्स की बात करेंगे, दो नंबर ग्यारह नंबर लकी है, बीस नंबर ग्यारह नंबर के यहाँ पर दो कार्ड्स हैं, दस नंबर लकी है आपके लिए, ग्यारह नंबर के इनफैक्ट तीन कार्ड्स हैं, इलेवन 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 जो क्लेम करना है आपको। पांच नंबर लकी है, तेरह नंबर लकी है, सत्रह नंबर लकी है, नौ नंबर लकी है यहाँ पर आपके लिए, बारह नंबर लकी है, उसके बाद तेरह तेरह नंबर भी लकी है, सात नंबर भी लकी मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। राशि यहाँ पर सभी बारह राशि है, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Pisces, Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius, सभी बारह राशि यहाँ पर स्ट्रांगली उठकर आई हुई हैं। कुछ लव मैसेजेस देखेंगे यहाँ पर आज आपके लिए, क्या पर्सन क्या कहना चाहते हैं, कुछ मैसेजेस लेकर देखेंगे कि वो क्या कहना चाहते हैं, क्या है उनकी हिडन फीलिंग्स जो कि उनके दिल में तो है लेकिन आपको कहने से डरते हैं या अभी तक अगर कहा नहीं है तो देखेंगे कैसे कौन से मैसेजेस हैं कि पार्टनर के दिल में है लेकिन आप तक आ, कह नहीं सकते। I will wait for you till my last breath, यानी कि पर्सन अपनी आखिरी सांस तक आपका इंतजार करने के लिए तैयार है और वो जगह, आपकी जो जगह है उनके दिल में, उनके जिंदगी में, वो किसी और को नहीं देख सकते, नहीं दे सकते। It's impossible to forget you my sweet. आपको भुलाना बहुत ही मुश्किल है। आप कह सकते हैं कि मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है इस पर्सन के लिए आपको भुला देना, क्योंकि ये टाइम पास का रिश्ता नहीं था। I know you are hurt because of my behaviour, please give me one more chance. Person का जो बर्ताव है ना, या जो किया पर्सन ने, पार्टनर ने आपके साथ, वो कहीं ना कहीं आपको तकलीफ देकर ही गया, आपका दिल तोड़कर गया, लेकिन वो माफी मांग रहे हैं आपसे कि उस वक्त उनकी समझ में नहीं आया। I also miss you the way you miss me. अभी तक पर्सन आपको मिस कर रहे हैं, बहुत ही ज्यादा कर रहे हैं। I always wait to see your smiling face. हमेशा पर्सन आपका चेहरा देखना चाहते हैं। हो सकता है कि आपको स्पाई करते हैं, चुपके से देखने की कोशिश करते हैं, आपका स्टेटस देखते हैं, आपकी डीपी देखते हैं, कुछ ना कुछ देखते हैं, आपको देखने की कोशिश तो करते हुए नजर आते हैं। I know that you will wait for me. आप उनका इंतजार करेंगे, ये भी उनको लगता है कि चाहे दुनिया उनका साथ छोड़ दे, आप उनका साथ नहीं छोड़ेंगे, आप उनका इंतजार करेंगे, आप उनका वेट करेंगे, यही वो फील करते हैं। तो आज के रीडिंग में इतना ही। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.